नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। दोस्तों आज हम बात करेंगे वीडियो एग्जाम के कट ऑफ को कि आखिर क्या रहने वाला इस साल 2023 में आप सबका कट ऑफ वीडियो का। तो दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाया था, आप लोगों को बहुत सारा प्यार मिला। आप लोगों ने कहा कि सर जो है पूरे परफेक्ट एनालिसिस करके बताया कि किस बेस पे जो है आपका कट ऑफ इतना ही जाएगा। तो दोस्तों मैं सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक जानकारी देख लेता हूँ, उसके बाद जो है अपने कट ऑफ को दिखाता हूँ आप लोगों को। तो बेसिक जानकारी है दोस्तों कि आप सबके जो है टोटल कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था आप सभी को पता होगा। टोटल जो है पाँच लाख बच्चों ने क्या किया था, एग्ज़ाम दिया था दोस्तों। पाँच लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था और आपके जो एग्ज़ाम हुए थे टोटल चार शिफ्टों में हुआ था। चार शिफ्टों में जब हुआ है तो दोस्तों आप लोगों को नॉर्मलाइजेशन तो पक्का ही होगा दोस्तों। अब जब नॉर्मलाइजेशन होगा तब आप लोगों का मार्क्स क्या बढ़ेगा या घटेगा। तो दोस्तों जिन भाइयों का पेपर हार्ड था, जिन भाइयों का पेपर हार्ड था उन सबका कट ऑफ मार्क्स जो है पाँच से छः मार्क्स जो है आप सभी के बढ़ेंगे दोस्तों। और जिन जिनका पेपर इजी था तो उनके मार्क्स में ज़्यादा परिवर्तन तो नहीं, लेकिन ए दो, एक दो मार्क्स का अंतर ज़रूर देखने को मिल जाएगा। किसी किसी का माइनस में जा सकता है दोस्तों, कोई एक दो प्लस जा सकता है। अब तो अब बात करते हैं दोस्तों कि 2018 में क्या था कट ऑफ वीडियो का। तो 2018 में जो वीडियो का कट ऑफ था आपका, जनरल की बात कर ली जाए तो वो जनरल में आपके थे, जनरल वालों की 210 था दोस्तों। और ओबीसी की बात कर ली जाए, ओबीसी का जो कट ऑफ था तो वही आपका 205। एससी की बात कर ली जाए दोस्तों तो आपका एक सौ पचासी। एसटी की बात कर ली जाए तो वो आपके एक सौ अड़सठ थे। कितने? एक सौ अड़सठ। इतने मार्क्स आपके जो है दो हज़ार अठारह में दोस्तों थे। और दो हज़ार तेईस में क्या रहेगा आप लोगों के मन में सवाल आ रहा है। तो दोस्तों 2023 में आप सभी के कट ऑफ थोड़े लो जाएंगे। अब लो क्यों जाएंगे मैं आप लोगों को दिखाता हूं दोस्तों क्या कट ऑफ रहेगा। अगर दोस्तों आप जनरल से हैं, जनरल से तो आपका जो है वहीं एक सौ नब्बे से लेकर के एक सौ पंचानवे के बीच में जो है जनरल वालों का कट ऑफ इस बार आ जाएगा। ओबीसी की बात करता हूँ ओबीसी का तो ओबीसी के जो कट ऑफ जाएंगे दोस्तों वो एक सौ पचासी से लेकर के एक सौ नब्बे के बीच में आएगा ओबीसी वालों का कट ऑफ। अब एससी और एसटी का कट ऑफ देख लेते हैं दोस्तों कि एससी का कट ऑफ क्या जाएगा और एसटी का कट ऑफ क्या जाएगा। तो एससी का जो कट ऑफ जा सकता है वो आपका 170 से लेकर के 180 के बीच में रह सकता है दोस्तों। एसटी की बात कर ली जाए तो ही आपका 160 से लेकर के 170 के बीच में रह सकता है दोस्तों। तो दोस्तों ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, ना कि रियल कट ऑफ है, लेकिन दोस्तों आप सभी के कट ऑफ्स जो है इस बार इसी कट ऑफ के बीच में आ जाएंगे। और देख लेते हैं किन भाइयों का नंबर बढ़ेगा। तो दोस्तों जिन भाइयों का पेपर 29 को हुआ था उन सभी भाइयों का मार्क्स बढ़ने के चांसेस हैं। दोस्तों इसी के साथ मैं अपने वीडियो को समाप्त करना चाहूँगा। मिलूंगा अगले वीडियो में जैसी कोई खबर आएगी, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।